हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। फाइनली Redmi ने अपना एक और नया smartphone Redmi Note 12 Pro 5G को लॉन्च कर दिया। वहीं दूसरी तरफ Realme का एक लेटेस्ट स्मार्टफोन Realme का 10 Pro 5G, इन दोनों स्मार्टफोन के अगर प्राइस की बात करी जाए तो Redmi के Note 12 Pro 5G को कंपनी ने चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को लॉन्च किया। वहीं दूसरी तरफ Realme के 10 Pro 5G को अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो कि सिक्स थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा खर्च करके Redmi को Note 12 Pro 5G को बाई करना चाहिए या फिर सिक्स थाउजेंड रुपीज़ कम खर्च करके Realme के 10 Pro 5G को बाई करना चाहिए, जानने के लिए आज के इस comparison वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू कर। दोनों स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइस में सिक्स थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस में भी काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। Redmi के Note 12 Pro 5G में MediaTek का Dimensity 1080 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के 10 Pro 5G में Qualcomm Snapdragon 695 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि परफॉर्मेंस के मामले में अगर देखा जाए तो Redmi का Note 12 Pro 5G काफी ज्यादा आगे निकल जाता है Realme के 10 Pro 5G से, खासकर परफॉर्मेंस को लेकर। दोनों स्मार्टफोन के अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह परफॉर्मेंस के मामले में Redmi का Note 12 Pro काफी ज्यादा आगे निकल जाता है Realme के 10 Pro 5G से, उसी तरह डिस्प्ले के मामले में भी काफी ज्यादा बेस्ट है Realme के 10 Pro 5G से, क्योंकि Redmi के Note 12 Pro 5G में 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले में HDR10 का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के 10 Pro 5G में 6.72 इंच की full HD plus IPS display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, पर डिस्प्ले में आप लोगों को HDR10 का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर ब्राइटनेस लेवल की बात करी जाए तो इसमें भी Redmi का Note 12 Pro 5G best है, क्योंकि Redmi के Note 12 Pro 5G में 900 नीट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, जबकि Realme के 10 Pro 5G में 680 नीट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो मेगापिक्सल में तो काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर रियल लाइफ में जब इन दोनों स्मार्टफोन से फोटो को क्लिक किया गया और जो रिजल्ट निकल के आया वो बिल्कुल ही अपोजिट देखने को मिल जाता है। Realme के 10 Pro 5G में 108 8 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में आप लोगों को OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। वही दूसरी तरफ Redmi के Note 12 Pro 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे 8 प्लस 2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। और कैमरे में आप लोगों को OIS का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सिर्फ इसी वजह से कम मेगापिक्सल होने के बावजूद भी यह स्मार्टफोन खासकर कैमरे के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेस्ट हो जाता है Realme के 10 Pro 5G से। वही Realme के 10 Pro 5G में आप लोगों को 4K video record करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, जबकि Redmi के Note 12 Pro 5G में 4K video record करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो प्राइस में काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर दोनों स्मार्टफोन में एक जैसा ही मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। Realme के 10 Pro 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Redmi के Note 12 Pro 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो Realme के 10 Pro 5G में आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस देखने को नहीं मिलता, जबकि Redmi के Note 12 Pro 5G में डॉल्बी एटमॉस देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी तो एक जैसी देखने को मिल जाती, पर चार्जिंग स्पीड में काफी ज्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। Realme के 10 Pro 5G में 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 33 वाट का सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Redmi के Note 12 Pro 5G में भी 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 67 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर की अगर बात करी जाए तो दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है, Redmi का Note 12 Pro 5G performance और कैमरे के मामले में काफी ज्यादा बेस्ट हो जाता है Realme के 10 Pro 5G से, पर Redmi का Note 12 Pro 5G का प्राइस भी सिक्स थाउजेंड रुपीज ज्यादा है। तो अगर आप लोग अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में कोई नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आप लोगों को Redmi के Note 12 Pro 5G को बाई करना चाहिए। पर अगर आप लोग का बजट कम है और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में ही नया स्मार्टफोन लेना चाहे तो, तो अट्ठारह या उन्नीस हजार रुपये के प्राइस में भी Realme का 10 Pro 5G best है और बाई भी करना चाहिए।